हुड्डा पर जातिवाद का ज़्यादा आरोप लग चुके हैं।
किसी प्रकार की कोई नाराजगी नहीं, बिल्कुल बढ़िया सरकार है। सरकार ने पिछले दस साल में बहुत बढ़िया काम किया। हमारे जींद से विधायक है डॉक्टर कृष्ण मिड्डा जी।
BJP पार्टी बहुत अच्छा काम कर रही है, बहुत बढ़िया काम कर रही है।
लेकिन आज तक किसी को यूँ नहीं पता कि Congress की टिकट किसको मिलेगी।
बिना खर्ची बिना पर्ची लोगों को रोजगार मिला है।
इस बार Congress का मूड है जी।
Congress का मूड है, बदलाव करना है।
हाँ। हाँ।
मोदी सरकार ने बेड़ा गर्क कर दिया जींद का।
ये किसान तो वोट देंगे नहीं BJP को।
हम चुनावी यात्रा में इस समय है जींद के शिव चौक पर। एक अक्टूबर को हरियाणा में चुनाव होगा, चार अक्टूबर को नतीजे आएंगे। क्या इस बार हरियाणा में बदलाव की बयार बह रही है? क्या होने वाला है? क्योंकि जींद में मौजूदा जो विधायक हैं वो BJP के हैं, किसान। क्या लग रहा है इस बार क्या मुद्दे बनने वाले हैं?
देखो, हरियाणा में जो चुनाव का बिगुल बजा है उसमें सभी को अपेक्षाएं हैं कि सरकार है वो कुछ ऐसा करे जिससे आमजन को फायदा हो, क्योंकि अब की बार सरकार कुछ ऐसा कर दिया कि जैसे हम तो स्कूलों वाले हैं और स्कूलों की समस्याएं हैं, गाड़ियां हैं, वैसे इन्होंने दस साल की कर दी हैं। वैसे तो साइंस में पढ़ा जाता है कि भाई खर्चों को सीमित करने के लिए रिड्यूस करो, री रीयूज करो, रिसाइकिल करो, लेकिन इन्होंने गाड़ी जो बीस बीस तीस तीस साल चल सकती, कोई दिक्कत नहीं होती, उन्होंने दस साल लाइफ कर दी है और बहुत ज़्यादा महंगी गाड़ियाँ आती है। इसी प्रकार दूसरी चीज़ें भी हैं।
किसानों और नौजवानों पे क्या
अगर उनको सरकार ने अभी ठीक किया है, एमएसपी लागू कर दिया है तो अच्छी बात है, और नौजवानों के लिए रोजगार की आवश्यकता है तो उसके लिए अवसर बढ़ाएं।
आप स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं, क्या इस बार बदलाव की बयार है, क्या होने वाला है?
देखो, बदलाव की बयार तब फुल फुल फॉर्म में होती है जब दूसरी पार्टी वाले लोग अच्छे दिखे कि भाई हाँ वहाँ पर अच्छे आ, काम करेंगे। लेकिन जो Congress पार्टी है वहाँ पर भी पहले हुड्डा पर जातिवाद का ज़्यादा आरोप लग चुके हैं, इसलिए लोग वहाँ भी आशा की किरण नहीं देख रहे हैं।
तो न Congress में देख रहे हैं और BJP से परेशान है, क्या लगता है आपको?
जी बढ़िया है जी, पिछले दस साल से BJP राज किया, अच्छे काम सभी के लिए, व्यापारी वर्ग के लिए भी, कमेरा वर्ग के लिए भी, हर चीज़ के लिए बढ़िया काम किया।
BJP से नाराजगी नहीं है?
नहीं, किसी प्रकार की कोई नाराजगी नहीं।
सरकार को लेकर के, किसानों को लेकर के, महंगाई को लेकर के
ऐसा कुछ नहीं है जी, बिल्कुल बढ़िया सरकार है। सरकार ने पिछले दस साल में बहुत बढ़िया काम किया। हमारे जींद से विधायक है डॉक्टर कृष्ण मिड्डा जी, उन्होंने बढ़िया काम किया। जींद के विकास के लिए बहुत सी योजनाएं चलाई। अभी भी लास्ट टाइम पे अभी अभी सरकार जाने वाले तो उन्होंने लाख एक लाख प्लस नौजवानों को जो पुराने कच्चे थे उनको पक्का करने का काम किया है। सरकार अच्छे काम कर रही है, सबको साथ लेके ये सबका साथ सबका विकास इनका
साथ आपका विकास। आप कहाँ से ताल्लुक रखते हैं? यहीं से हैं?
हाँ जी।
आपको क्या, आपका क्या मानना है, क्या लग रहा है, बदलाव होगा इस बार?
BJP पार्टी बहुत अच्छा काम कर रही है, बहुत बढ़िया काम कर रही है, बहुत बढ़िया।
और रोहतक बेल्ट में तो सिर्फ Congress Congress हो रहा।
वो अब अब अपने एमएलए के इलेक्शन आएंगे ना विधानसभा के, उसमें पता लग जाएगा कौन वहाँ आता है जी।
सुविधा का गढ़ है जी वहाँ।
लास्ट टाइम वहाँ से पिछली से पिछली योजना में मिस्टर मनीष ग्रोवर जी वहाँ से मंत्री थे। लास्ट टाइम हमारे सब फिलहाल सुभाष बत्रा जी हैं। तो बदलाव है जी, अब देखो पार्टी किसको टिकट देती है किसको नहीं देती, जब चेहरे सामने आएंगे जब ही पता लगेगा। बिल्कुल जैसे चेहरे आएंगे उसी हिसाब से कैंडिडेट बढ़ गया। जिस पार्टी का अच्छा कैंडिडेट होगा, स्ट्रॉन्ग होगा तो काम करेगा, तो नेचुरल सी बात है पब्लिक उसको वोट देगी।
तो ये बताइए कि इसमें मुख्यमंत्री बदला गया, सैनी को लाया गया, इससे क्या फर्क पड़ रहा है?
कुछ भी नहीं फर्क पड़ा। अगले उनको अपना खट्टर जी को सेंट्रल गवर्नमेंट में लेके चले गए, उनकी तो प्रमोशन ही हुई। BJP पार्टी की कैसी पार्टी है, पता नहीं चलता रात को मुख्यमंत्री कौन होगा, सुबह मुख्यमंत्री कौन होगा। आप दूसरी पार्टी को उठा के देख लो, वो अपना चेहरा वही रखते हैं, दूसरी पार्टी को लेने का नाम ही, दूसरे बंदे को लेने का नाम भी नहीं रखते।
आप नौजवान हैं, आप भी अपने कुछ राय बताएंगे, क्या ये इस चुनाव में रोजगार मुद्दा बनेगा?
रोजगार मुद्दा तो कुछ नहीं है सर, बस एक ये भेड़ भेड़ चाल है कि सभी लोग यूं कह रहे हैं Congress में टिकट देंगे Congress, लेकिन आज तक किसी को यूं नहीं पता कि Congress की टिकट किसको मिलेगी, Congress का ताज किसके सर होगा वही नहीं पता अभी तक।
पैंतालीस उम्मीदवार,
पैंतालीस
छियासी उम्मीदवार यहाँ लेने के लिए टिकट लाइन में है।
सिर्फ उम्मीदवार खड़ा होने से कुछ नहीं होता, जिसको टिकट मिलेगी उसके बाद ही ये जनता सब ये चीज़ सोचेगी कि किसको वोट देंगे और किसको ना देंगे।
नौजवानों के लिए रोजगार, किसानों के लिए एमएसपी मुद्दा बनेगा इस चुनाव में?
सर रोजगार की बात करूँ, रोजगार तो बहुत है, BJP पार्टी में बहुत बढ़िया रोजगार मिले हैं लोगों को, और जि, जितने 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 कच्चे कर्मचारी थे सबको मोस्टली लोगों को पक्का भी किया गया है, और हमारे जैसे नौ, नौजवानों को भी यूं लगा लो कि प्राइवेट जॉब भी बहुत बढ़िया मिल रही है, गवर्नमेंट जॉब।
BJP सरकार में कोई दिक्कत नहीं है,
बिना खर्ची बिना पर्ची लोगों को रोजगार मिला है, नौकरी मिली है इस सरकार में, बिना खर्ची बिना पर्ची, किसी कोई सिफारिश नहीं, गरीब से गरीब तबके के बंदे से उनको भी नौकरी मिली है।
हम तहसील में पुलिस में जाते हैं तो रिश्वत देनी होती है कि नहीं होती है?
पुलिस का मुझे पता नहीं, जो हमारे पड़ोस में है, मतलब पचास जनों को नौकरी मिली है, पच्चीस जनों में, बिना खर्ची बिना पर्ची, गरीब घर से थे।
सामाजिक सुरक्षा चाहते हैं और सामाजिक सुरक्षा के लिए जो सरकार काम बढ़िया करेगी उसी को भी सब लोग चुनना पसंद करें, क्योंकि रोजगार तो देखो नौकरी सभी को नहीं दी जा सकती, लेकिन आम जनता के लिए, समाज के लिए जो बढ़िया काम है, सड़कें हैं, सड़कों का अच्छा जाल बिछाया है, भाई नहरें हैं बढ़िया की हैं, बिजली के तार भी बदले हैं, विकास के कार्य तो किए हैं।
एक अक्टूबर को चुनाव, चार को नतीजे आ रहे हैं। दस साल से BJP की सरकार है, क्या मूड है इस बार?
इस बार Congress का मूड है जी।
Congress का मूड है, बदलाव करना है।
हाँ हाँ।
छः सौ सात सौ बनती है।
रात में चलाने में कोई कानून व्यवस्था की कोई दिक्कत नहीं होती है?
रात को मैं चलाती नहीं हूँ, छः सात ज़्यादा से ज़्यादा आठ बजे तक बहुत ज़्यादा।
हरियाणा में महिलाएं सुरक्षित हैं?
वो तो पता नहीं जी, ठीक है, बाकी अपने ऊपर डिपेंड करता है ना।
ये बताइए कि दस साल से BJP की सरकार है, अब एक अक्टूबर को हरियाणा में चुनाव होने जा रहा है, क्या राय है आपकी? सरकार ये बदलनी है या ये सरकार रखनी है?
सरकार के ऊपर हम डेली मजदूर करने वाले आदमी है, हमारे ऊपर कुछ नहीं फर्क पड़ता जी।
कोई भी आए कोई भी जाए,
कोई भी आए कोई भी जाए, अपना मेहनत करते हैं, गाड़ी के किस्त भरते हैं, कोई किराया में भरता है, ये जैसे रेडी लगाते हैं, अपने पर की कोई फर्क नहीं पड़ता। चावल महंगा हो सस्ता हो, खरीद के खाना है। चावल प्याज चालीस रुपया पचास रुपया किलो हो रहा है, कमाई के हिसाब से तो महंगा ही है।
ये आपने कब खरीदा था?
ये मैं अभी पाँच छः किस्त हुआ है। हाँ,
कितने में गाड़ी ली थी?
ये मैं किस्तों में ले रही हूँ, डाउन पेमेंट पैंतीस हजार भर रखी है।
तो आप इसको अभी नया नया ही चलाना दो चार महीने से शुरू किया है।
मेरे तो ढाई साल हो गया, मेरे हस्बैंड गुजर गए थे, मेरी और एक पुरानी है वो गुजर गए थे, दो साल हो गया, अभी मैं चला गया, अपना गुजारा कर रही हूँ।
बच्चे कितने हैं? तो इसी से गुजारा चल रहा है।
नाइस।
आपका क्या नाम है? तरीका सहगारी में आप खुद जो है ये ऑटो चलाती है और इससे परिवार का गुजारा कर संघर्ष कर रही हैं।
हाँ जी,
बदल भी जाए
तो ना किसी से मेरे को कोई शिकायत नहीं, अपना मेहनत करती हूँ, खाती हूँ, बच्चे पढ़ते हैं, ठीक है, अपना ईमानदारी में कदे पाँच सौ बन जाए, कदे सात सौ बन जाए, कदे आठ सौ बन जाए, कुछ तो सवारियों की मेहरबानी है, ऊपर वाला का मेहरबानी है और बड़े बुजुर्गों का हाथ है मेरे सिर पे, चल रहा है गुजारा।
तो क्या, आपको क्या लग रहा है चुनाव में क्या होने वाला है? एक तारीख को चुनाव है हरियाणा में।
क्या होने वाला है? कुछ नहीं होना। मोदी सरकार ने भट्टा डोल कर दिया मोदी सरकार ने बेड़ा गर्क कर दिया जींद का।
है? मोदी सरकार ने
और ऐसा Congress हाँ हाँ Congress सरकार आनी चाहिए।
है? Congress सरकार आनी चाहिए। बदलाव की बात कर रहे हैं अंकल जी से बात करेंगे कि क्या है भाई साहब, इस चुनाव में क्या मुद्दे लग रहे हैं आपको?
हमें क्या पता जी।
कैसी सरकार चल रही है? आप लोग व्यापारी खुशहाल हैं?
भाई व्यापारी तो हर वर्ग में पिटता ही पिटता है, चाहे कोई सी सरकार आ जाए। व्यापारियों के लिए कुछ नहीं करती सरकार।
चाहे Congress हो चाहे BJP हो चाहे कोई हो।
कुल यहाँ पे तो सारी राजनीति सारी जातिवाद की है जी, दूसरी तो कोई राजनीति ही नहीं है। देश के लिए तो कोई लड़ता ही नहीं है।
सरकार तो BJP ठीक है, लेकिन खट्टर साहब सही थे चीफ मिनिस्टर, सैनी साहब नहीं है इतने, वो BJP सरकार सही है।
आप तो सुन रहे हैं कि आ करके बहुत सारी घोषणाएं कर दी।
घोषणाएं तो करेंगे, इलेक्शन है, अब इलेक्शन में सभी करते हैं अपनी अपनी घोषणाएं। इलेक्शन जीतना है उनको इसलिए करते हैं। पहले काम नहीं किया, अब कर रहे हैं।
जी, जींद में अभी BJP के विधायक है, इस बार क्या सीन बन रहा है? क्या Congress BJP में मुकाबला है या यहाँ पे तीसरी पार्टी भी कोई है?
मुकाबला Congress BJP में है और तीसरी पार्टी कोई नहीं है। हाँ जी, आम आदमी पार्टी थी वो ख़त्म हो चुकी है अब हरियाणा में।
किसानों को चाहिए एमएसपी, नौजवानों को चाहिए रोजगार, आम आदमी को चाहिए कि महंगाई कम हो। इस, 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 इस आधार पे यदि इस मापदंड पे सरकार को तोला जाएगा तो कहाँ फिट बैठती है ये हरियाणा की सरकार?
ये किसान तो वोट देंगे नहीं BJP को। हाँ जी, इसलिए।
व्यापारी
व्यापारी में क्या है, व्यापार पिट रहा है, व्यापारी तो क्या है, जिसका पलड़ा भारी होगा उसको दे देंगे, और क्या है, व्यापारी का तो ये है।
मतलब बदलाव भी हो सकता है।
हाँ, हो सकता है।
बदलाव हो सकता है। आप भाईजानों से पूछेंगे क्या क्या लग रहा है, अभी ऑटो वाले भाई बोलेंगे क्या आपका धंधा कैसा चल रहा है?
मंदिर चल रहा है।
की सरकार है, इस सरकार में धंधा को क्या बचाने वाला कोई है, कुछ पूछने वाला है?
कोई नहीं पूछने वाला।
शाम तक संघर्ष कर।
हाँ जी।
एक तारीख को चुनाव होने जा रहा है हरियाणा में, पता है ना, ऐलान हो गया है आज। तो क्या ये सरकार बदलेगी, रहेगी या जाएगी?
बदलता तो बहुत बढ़िया है जी।
बढ़िया है।
हाँ जी।
कहाँ जाते हैं?
Congress को आना चाहिए जी।
मोदी मोदी मोदी।
है? मोदी जी तो आ चुके हैं, दिल्ली में बैठ चुके हैं।
कोई बात नहीं, एक बार और आ जाएंगे।
ये हरियाणा का चुनाव है।
कोई बात नहीं, फिर क्या हुआ? तो कोई बात नहीं, सैनी साहब आ जाएंगे।
तो सैनी साहब आ जाएंगे। आप किसको लाना चाहते हैं? हुड्डा जी को?
कोई भी आ जाने की Congress पार्टी आनी चाहिए।
सरकार बदलनी चाहिए, ये Congress को आनी चाहिए। आप?
हाँ, मेरे हिसाब से तो जैसे चल रहा है सिस्टम, तो एक बार बदलाव तो होना चाहिए, ठीक है। और फिर हमारे लिए ऑटो के लिए कुछ भी नहीं कर रखा किसी ने भी।
ऑटो वालों के लिए कोई कुछ नहीं करता है
ना, कोई कुछ नहीं करता है बिल्कुल भी। ऑटो चलाते हैं सारा दिन और शाम को रेंट तक पूरा नहीं होता।
जो लोग रेंट पे लेके चलाते हैं उनका रेंट ही नहीं पूरा होता, तो बच्चों के लिए क्या लेके जाएंगे?
क्या लेके जाएंगे? ये बात सही है, बिल्कुल जेन्युइन है और ये बात सच्चाई कह रहे हैं। महकमा भी हमारा साथ देता है, ये बात नहीं है पुलिस महकमा हमारा साथ नहीं देता, लेकिन हमारे जो रूट ख़राब कर रखे हैं, ये बसों वाले कर रखे हैं। इधर जो प्राइवेट बसें आती हैं, दस दस रुपये मतलब लेके सवारी जाते हैं। हमने बीस रुपये सवारी कर रखी है, हमें मजबूरी में उठाना पड़ता है। पहले पाँच रुपये सवारी थी, हम भी फिर भी दो पैसे कमाते थे, घर लेके जाते थे।
कितने की सवारी है?
अब बीस रुपये की सवारी है, लेकिन सवारी मिली, सवारी दस देती है फिर भी।
बच, बचता कुछ नहीं है।
नहीं बचता।
महंगाई सब खा जाती है, महंगाई डायन सब खा जाती है।
खा जाती है।
हरियाणा में चुनाव का ऐलान हुआ है, एक तारीख को चुनाव है, चार को नतीजे आएंगे, एक अक्टूबर को। इस बार क्या लगता है, बदलाव का मूड है?
बदलाव का मूड तो नहीं है, सरकार अच्छे काम कर रही है।
BJP सरकार अच्छा काम कर रही है।
हाँ।
रोजगार और किसानों को एमएसपी, इस पे क्या कहना चाहेंगे? ये मुद्दा बनेगा इस चुनाव में?
बहुत तो महंगाई तो पीछे भी हुई थी, अभी भी महंगाई तो चलती रहती है, पब्लिक बढ़ेगी तो महंगाई भी होगी।
ऐसा ऑर्डर कैसा है यहाँ?
लॉ एंड ऑर्डर ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है।
और नौजवानों के रोजगार पे क्या बोलेंगे?
रोजगार पर तो है थोड़ी लब आदमी थी नौकरी के लिए तो रोजगार के लिए तो आदमी कर रहा है भाई, कुछ ज़्यादा वो करे तो नौकरियों के लिए करना चाहिए सरकार थी भाई, नौकरी तो बहुत कम लगाई है।
नौकरियों के लिए मतलब सरकार को सोचना।
हाँ हाँ, इसके बारे में।
देखिए, ये है जींद का चौराहा, जहां पर कि हम लोगों से बातचीत कर रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि मिली जुली प्रतिक्रिया है। कुछ लोगों का मानना है कि ये सरकार बदलनी चाहिए और कुछ लोगों का मानना है कि नहीं, ये सरकार ठीक काम कर रही है। अब देखना ये है कि जब एक तारीख आता है तो कैसे लोग मतदान करते हैं और चार तारीख को हरियाणा क्या फैसला सुनाता है। आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर कीजिएगा।